नमस्कार, मैं अरुण और स्वागत करता हूं आपका Blog and zeal में। आज हम डिस्कस करेंगे अरब सागर की ओर जल गिराने वाली नदियों के बारे में। अरब सागर की ओर जल गिराने वाली, अरब सागर की ओर मुहाना बनाने वाली नदियों के बारे में। बंगाल की खाड़ी में जल गिराने वाली नदियों के बारे में हमने डिस्कस कर रखा है। आज हम डिस्कस करेंगे अरब सागर में जल गिराने वाली नदियां। अरब सागर में जल गिराने वाली नदियों का क्रम हमारे लिए एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तो सबसे पहले हम क्रम देखेंगे कि अरब सागर में जल गिराने वाली नदियां उत्तर से लेकर दक्षिण तक कौन कौन सी हैं, उनका क्रम क्या है। क्रम यही है इनका: लूनी, साबरमती, माही, नर्मदा, तापी, मांडवी, जुआरी, सारावती, गंगावली, पेरियार, भरतपूझा। भरतपूझा। सौराष्ट्र की एरिया में, जो सौराष्ट्र की पहाड़ियों और सौराष्ट्र वाले, ये गुजरात का ये वाला एरिया सौराष्ट्र कहा जाता है। सौराष्ट्र के एरिया में भी दो नदियां, सौराष्ट्र वाले क्षेत्र में दो नदियां बहती हैं, भादर और सतरंजी। भादर और सतरंजी दो नदियां जो सौराष्ट्र वाले एरिया में ही बहती हैं, वो भी क्रम में आती हैं। तो टोटल क्रम हम अगर देखें, क्योंकि भादर और सतरंजी नदी नॉर्मली हम याद नहीं रखते हैं और कई बार एग्जाम में पूछा गया है कि क्रम में जब ये इन दोनों नामों को दे देता है, बाकी, बाकी का एक दे दे, तो हम कंफ्यूज हो जाते हैं भादर और सतरंजी में कौन सी पहले आती है कौन सी बाद में आती है। तो हम भी क्रम फिर से पढ़ेंगे: लूनी, भादर, सतरंजी, साबरमती, माही, नर्मदा, तापी, मांडवी, जुआरी, सारावती, गंगावेली, पेरियार और भरतपूझा। ये नदियों का क्रम है अरब सागर में जल गिराने वाली नदियों का क्रम। स्टार्ट करते हैं लूनी नदी से। बारी बारी से एक एक नदी पढ़ने के पढ़ने से पहले हम ये देख लेते हैं कि जो प्रायद्वीपीय भारत की नदियां हैं और मैदानी भाग की नदियां, दोनों में क्या अंतर होता है। अगर हम ध्यान से देखें तो मैदानी भाग में जो नदियां प्रवाहित होती हैं, यानी कि जैसे हमारी गंगा नदी हुई, यमुना नदी हुई, ये नदियां ऐसी नदियां हैं कि जो मैदानी क्षेत्र में पहाड़ों से निकलकर मैदानी क्षेत्र में विसर्पण करती हुई आगे बढ़ती हैं। उन नदियों का ढाल तीव्र नहीं होता है, है ना। और इनकी सहायक नदियां जो आती हैं तो इन ये मैदानी एरिया काफी ज्यादा कवर कर जाती हैं। यहीं उसके अपोजिट जो प्रायद्वीपीय भारत की नदियां हैं, प्रायद्वीपीय भारत की नदियां, प्रायद्वीपीय भारत की नदियां कुछ पर्वतीय पश्चिमी ढाल से निकलती हैं और पश्चिमी घाट की घाट से निकलती हैं, पूर्वी घाट की ओर प्रवाहित होती हैं, कुछ पश्चिमी घाट से निकलकर अरब सागर की ओर प्रवाहित होती हैं। जैसा कि हमने पहले की वीडियोस में पढ़ा कि पश्चिमी घाट और पूर्वी घाट की बनावट कुछ इस प्रकार है। पश्चिमी घाट और पूर्वी घाट की बनावट कुछ इस प्रकार है, यानी कि पश्चिमी घाट और पूर्वी घाट का ढाल पूर्व की ओर है। प्रायद्वीपीय भारत का ढाल अगर उच्चावच के रूप में देखा जाए तो इसका ढाल पूर्व की ओर है। इधर यहां पे है बंगाल की खाड़ी और यह है अरब सागर, यह अरब सागर है। पश्चिमी घाट से निकलने वाली नदियां जैसे गोदावरी, नर्मदा, गोदावरी, कृष्णा, कावेरी, महानदी, ये नदियां पूर्व की ओर अपना जल गिराती हैं, यानी कि बंगाल की खाड़ी की ओर अपना जल अपना जल गिराती हैं। और पश्चिमी घाट से निकलकर कुछ नदियाँ जैसे मांडवी, जुआरी, गंगावेली, सारावती, पेरियार और भरतभुजा, भरतपूझा, ये अरब सागर में अपना जल गिराती हैं। अगर प्रायद्वीपीय भारत को, प्रायद्वीपीय भारत के पठार को उच्चावच रूप में देखा जाए तो कुछ इस प्रकार से दिखता है। ये सब हम डिस्कस कर चुके हैं पिछली क्लासों में। तो जाने हम कि इनकी नदियों के जो प्रायद्वीपीय भारत की नदियाँ हैं, उनकी नदियों के दो स्रोत होते हैं। एक वर्षा का जल। वर्षा का जल कहाँ से आता है? जो जून के महीने में सबसे पहले केरल के मारावा मारावा मारावा, मालाबार तट पर टकराता है, केरल के मालाबार तट पर टकराता है और पश्चिमी घाट से टकराकर सारा जल अपना पश्चिमी घाट के पश्चिम में गिरा देता है। एक तो यह हुआ। दूसरा, ये प्रायद्वीपीय भारत का पठार जो दिखने में ऐसा दिख रहा है वो रियल में काफी बड़ा एरिया कवर करता है, काफी बड़ा एरिया कवर कवर करता है। तो जो बारिश का जल है वो दरारों में भर जाता है। प्रायद्वीपीय भारत की जो दरारें हैं उनमें भर जाता है। तो जब वर्षा की ऋतु समाप्त होती है, तो वर्षा की ऋतु समाप्त होती है तो दरारों में भरा हुआ जल रिस कर इन नदियों के जल का स्रोत बना हुआ बना रहता है। तो इन नदियों के जल के दो, दो स्रोत हुए, एक तो वर्षा का जल, दूसरा दरारों में भरा हुआ जल रिस रिस कर इन नदियों को वर्ष वाहिनी बनाकर रखता है, वर्ष भर ये बहती रहती हैं। यहीं अगर उसके अपोजिट हिमालय से निकलने वाली नदियों को देखें, इसके बारे में हम विस्तार से पढ़ेंगे, बट थोड़ा जानकारी के लिए जरूरी है। हिमालय से निकलने वाली नदियाँ, हिमालय से निकलने वाली नदियाँ ग्लेशियर के पिघलने पिघलने से ही एकमात्र स्रोत है उनका ग्लेशियर। ग्लेशियर के पिघलने से ही इन नदियों का, जैसे गंगा नदी हुई, यमुना नदी हुई, इन नदियों का जो है ब्रह्मपुत्र नदी हुई, इन नदियों का स्रोत केवल एक ही है, वह है ग्लेशियर। क्लियर हुआ? अब देखते हैं लूनी नदी के बारे में देखते हैं। तो लूनी नदी अरावली पर्वत से निकलती है। अरावली पर्वत सबसे प्राचीन अवशिष्ट पर्वतों में से एक है। अरावली पर्वत से हम इन पर्वतों के बारे में अरावली, विंध्यन, सतपुड़ा, मालवा पठार, दक्कन ट्रैप, छोटा नागपुर पठार, इन सब के बारे में प्रायद्वीपीय भारत में विस्तृत तरीके से अध्ययन कर चुके हैं। अरावली पर्वत से निकलकर लूनी नदी राजस्थान के सांभर झील में एंटर करती है। राजस्थान में झीलें काफी ज्यादा पाई जाती हैं, ज्यादातर खारी झीलें हैं, जैसे लूनकसर, डींडवाला, डींडवाना, पिछौला, नक्की, सांभर, ये सारी नदियाँ, झीलें राजस्थान में पाई जाती हैं। सांभर झील उनमें से एक है। तो लूनी नदी अरावली पर्वत से निकलकर निकलकर राजस्थान में सांभर झील में इंटर करती है। सांभर झील में इंटर करने के बाद आगे की ओर बढ़ती है।
और यहां पे कच्छ का दलदल है। ज्वार और भाटे की वजह से 24 घंटे में दो बार ज्वार आता है, दो बार भाटा। तो समुद्र के जल में जो ज्वार और भाटा आता है वो इतनी स्पीड से आता है कि गुजरात के कच्छ वाले एरिया को पूरा कवर कर जाता है और यहीं से वापस जाता है। तो ये प्रक्रिया आज आने, समुद्र के जल का ऊपर आना और जाना, यहां पे एक दलदल क्रिएट कर, कर दिया है इसने। ये दलदल क्रिएट होने की वजह से यहां पर मानवीय परिस्थितियां, मानवों के रहने की परिस्थितियां थोड़ा कम हो पाई हैं, थोड़ा कम हो पाई हैं, मानवीय परिस्थितियां कम विकसित हो पाई हैं या ना के बराबर हैं। तो ये कच्छ का रण जो है वो कच्छ के, कच्छ का दलदल, दलदल यहां पे बन जाता है। उस दलदल को कच्छ के रण के नाम से जानते हैं। तो लूनी नदी अमरा, अरा, अरावली पर्वत से निकलकर सांभर झील से होती हुई आगे की ओर बढ़ती है और गुजरात में आकर कच्छ के रण में यानी कि कच्छ के दलदल में विलीन हो जाती है, कच्छ के दलदल में विलीन हो जाती है। लूनी नदी के बारे में इतना ही पर्याप्त है। आगे देखें तो दूसरी नदी आती है, दो नदियां जो सौराष्ट्र में बहती हैं वो भादर और सतरंजी। भादर और सतरंजी दो नदियां हैं, इनके बारे में जरूर हम याद रखेंगे। भादर और सतरंजी नदियां ये सौराष्ट्र में ही बहती हैं, सौराष्ट्र से ही निकलती हैं और अरब सागर में अपना मुहाना बनाती हैं। आगे देखें अगर माही नदी के बारे में, सॉरी उससे पहले साबरमती नदी, साबरमती नदी के बारे में देखते हैं। तो साबरमती नदी जो है वो अरावली पर्वत से ही निकलती है, अरावली, अरावली पर्वत से यहां से निकली, अरावली पर्वत से निकलती है, आगे की ओर बढ़ती है और खंभात की खाड़ी में अपना जल गिराती है। ये वाला एरिया जो देख रहे हैं ये है खंभात की खाड़ी, ये वाला एरिया यहां पे है खंभात की खाड़ी, ये एरिया खंभात की खाड़ी का है और ये एरिया है कच्छ की खाड़ी का, कच्छ की खाड़ी और खंभात की खाड़ी। तो खंभात की खाड़ी में साबरमती नदी अपना जल गिराती है। जानने लायक चीज इसमें यह है कि साबरमती के किनारे, नदी के किनारे कौन-कौन से शहर बसे हुए हैं गुजरात के। तो गुजरात की राजधानी गांधीनगर और गुजरात का सबसे प्रसिद्ध सिटी अहमदाबाद, ये दो शहर बड़े ही प्रसिद्ध शहर, बड़े ही विकसित शहर साबरमती नदी के किनारे बसे हुए हैं। एग्जाम में कई बार रिपीटेडली पूछा गया है कि अहमदाबाद किस नदी के किनारे बसा हुआ है? साबरमती नदी के किनारे। गांधीनगर किस नदी के किनारे बसा हुआ है? तो साबरमती नदी के किनारे। आगे देखें तो माही नदी, माही नदी मध्य प्रदेश के विंध्य पर्वत से निकलती है, मध्य प्रदेश के विंध्य पर्वत से निकलती है और मध्य प्रदेश से के विंध्य पर्वत से निकलकर राजस्थान में प्रवाहित होती है। राजस्थान में प्रवाहित हो, होकर वापस गुजरात की ओर आती है, गुजरात की ओर प्रवाहित होते हुए कच्छ की खाड़ी में अपना जल गिरा देती है। जानने लायक सबसे इंपॉर्टेंट चीज माही नदी के बारे में यह है कि माही नदी कर्क रेखा जो भारत के कुल आठ राज्यों से होकर गुजरती है, कर्क रेखा को दो बार कट करती है। कई बार एग्जाम में पूछा गया है कि कर्क रेखा को भारत की ऐसी कौन सी नदी है जो कर्क रेखा को दो बार कट करती है, तो यही एक ऐसी नदी है माही नदी जो कर्क रेखा को दो बार कट करती है। वर्ल्ड ज्योग्राफी में हम पढ़ेंगे कि कौन सी नदी है जो विषुवत रेखा को दो बार कटती है, कट करती है, कौन सी नदी है जो मकर रेखा को दो बार कटती है, कौन सी नदी है जो कर्क रेखा को दो बार कट करती है। ये सब नदियाँ जो विषुवत रेखा, कर्क रेखा, मकर रेखा को कौन सी नदी दो बार कट करती है, ये एग्जाम में रिपीटेडली पूछा गया है। अगर हम एक बार नजर डालें तो कांगो नदी विषुवत रेखा को दो बार कट करती है, लिम्पोपो नदी मकर रेखा को दो बार कटती है, माही नदी जो भारत की है वो कर्क रेखा को दो बार कट करती है। तो कर्क रेखा को दो बार कट करने वाली नदी कौन सी है? माही नदी। क्लियर हुआ? तो माही नदी ये है। आगे बढ़े, आगे बढ़े अगर नर्मदा नदी के बारे में देखते हैं तो नर्मदा नदी टोटल खंभात की खाड़ी में, खंभात की खाड़ी में जल गिराने वाली कितनी नदियां हैं? खंभात की खाड़ी में जल गिराने वाली नदियां चार हैं। कौन कौन सी? साबरमती, साबरमती, माही, नर्मदा और तापी। ये चार नदियां हैं जो खंभात की खाड़ी में अपना जल गिराती हैं। उनमें नर्मदा और तापी नदियां जो हैं, वो नर्मदा और तापी नदियां, ये नदियां अपनी भ्रंश घाटी में बहती हैं। ये नदियां अपने द्वारा ही बनाई गई भ्रंश घाटी में बहती हैं। टोटल कितनी नदियां हैं जो अपनी भ्रंश घाटी में बहती हैं, ये कमेंट बॉक्स में करके बताइए। नर्मदा और तापी ये दो नदियां हैं जो अरब सागर में जल गिराती हैं, अपनी भ्रंश घाटी में प्रवाहित होती हैं। क्लियर हुआ? तो नर्मदा नदी, नर्मदा नदी जो सतपुड़ा की पहाड़ियां हैं, सतपुड़ा की पहाड़ियां, सतपुड़ा की पहाड़ी में टोटल तीन पहाड़ियां हैं, हमने डिस्कस किया है। सतपुड़ा की राजपीपला, महादेव, मैकाल, राजपीपला, महादेव, मैकाल। मैकाल पर्वत की सबसे ऊंची चोटी अमर, अमरकंटक, मैकाल पर्वत की सबसे ऊंची चोटी है अमरकंटक। तो अमरकंटक पर्वत से निकलकर नर्मदा नदी अमरकंटक पर्वत से निकलती है। हां, माही नदी के बारे में एक चीज हम डिस्कस करना भूल गए। माही नदी मध्य प्रदेश, राजस्थान और गुजरात तीन राज्यों में प्रवाहित होती है। नर्मदा नदी मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र और गुजरात, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र और गुजरात तीन राज्यों में प्रवाहित होती है। तो नर्मदा नदी मैकाले पर्वत की सबसे ऊंची चोटी अमरकंटक पर्वत के शिखर से निकलकर आगे की ओर बढ़ती है और खंभात की खाड़ी में अपना जल गिराती है। नर्मदा नदी अरब सागर में गिराने वाली नदियों में सबसे लंबी नदी है और गोदावरी और कृष्णा के बाद नर्मदा नदी तीसरे नंबर की प्रायद्वीपीय भारत की सबसे लंबी नदी है। नर्मदा नदी अरब सागर में जल गिराने वाली नदियों में सबसे लंबी नदी कौन सी नदी है? नर्मदा नदी। अमरकंटक पर्वत से निकलकर खंबात की खाड़ी में अपना जल गिराती है। मध्य प्रदेश का सबसे विकसित सिटी जबलपुर, मध्य प्रदेश का सिटी जबलपुर नर्मदा नदी के किनारे बसा हुआ है, मध्य प्रदेश का जबलपुर। और गुजरात का भड़ौच, गुजरात का भड़ौच शहर इसी नर्मदा नदी के तट पर बसा हुआ है। गुजरात का शहर भड़ौच नर्मदा नदी के तट पर बसा हुआ है। नर्मदा नदी अपनी भ्रंश घाटी में प्रवाहित होती है, नर्मदा नदी अपनी भ्रंश घाटी में प्रवाहित होती है और ताप्ती नदी, ताप्ती नदी भी अपनी भ्रंश घाटी में प्रवाहित होती है। नर्मदा नदी और ताप्ती नदी के बीच, नर्मदा नदी और ताप्ती नदी के बीच ये सतपुड़ा पर्वत जो आप देख रहे हैं, सतपुड़ा पर्वत एक ब्लॉक पर्वत है। सतपुड़ा पर्वत के बारे में हमने लंबे तरीके से काफी विस्तृत डिस्कशन किया हुआ है। तो सतपुड़ा पर्वत एक ब्लॉक पर्वत है। सतपुड़ा पर्वत की तीन, तीन पर्वतों में डिवाइड है सतपुड़ा की पहाड़ियाँ, राजपीपला, महादेव, मैकाले। अब महादेव, महादेव पर्वत जो है, महादेव पर्वत उससे निकलती है ताप्ती नदी। उससे पहले हम जान लें कि जो नर्मदा नदी है अमरकंटक से निकलती है और जबलपुर से होकर निकलती है। जबलपुर, जबलपुर सिटी नर्मदा नदी के किनारे बसा हुआ है। तो जबलपुर में एक जलप्रपात का निर्माण करती है, जबलपुर में एक जलप्रपात का निर्माण करती है जबलपुर की भेड़ा घाट, भेड़ा घाट की चट्टान जो संगमरमर की बनी हुई है, भेड़ा घाट की चट्टान संगमरमर की बनी हुई है। तो ये भेड़ा घाट की चट्टान कुछ इस प्रकार से है। नर्मदा नदी यहाँ से बहती है और ये गिरी, तो ये जो एरिया है भेड़ा घाट की संगमरमर की चट्टान से काफी अच्छा लुक आता है, दर्शकों को काफी आकर्षित करता है। तो यहाँ पे एक जलप्रपात का निर्माण करती है जिसे बोलते हैं धुआंधार जलप्रपात। धुआंधार जलप्रपात, धुआंधार जलप्रपात कहाँ पर है? धुआंधार जलप्रपात है मध्य प्रदेश में, मध्य प्रदेश में जबलपुर में, और भेड़ा घाट की चट्टानों पर बना हुआ है। जो भेड़ा घाट की चट्टानें हैं वो संगमरमर की बनी हुई चट्टानें हैं। क्लियर हुआ? भेड़ा घाट की चट्टानें संगमरमर की बनी हुई चट्टानें हैं और धुआंधार जलप्रपात भेड़ा घाट की चट्टानों पर बनता है। ताप्ती नदी, ताप्ती नदी के बारे में देखें तो राजपीपला, महादेव और मैकाले, महादेव पर्वत से निकलकर ताप्ती नदी जो है महादेव पहाड़ी से निकलती है और महादेव पहाड़ी की के निचले भाग में यहाँ पे बैतूल का पठार है। कौन सा पठार है? बैतूल का पठार।
बैतूल का पठार। तो बैतूल पठार से निकलती है तापी नदी। बैतूल पठार से निकलकर खंबात की खाड़ी में अपना जल गिराती है, खंबात की खाड़ी में अपना जल गिराती है गुजरात में। और गुजरात का प्रसिद्ध सिटी, गुजरात का प्रसिद्ध शहर सूरत तापी नदी के तट पर बसा हुआ है। तापी नदी के तट पर बसा हुआ है गुजरात का प्रसिद्ध सिटी सूरत, प्रसिद्ध शहर सूरत जो है वो तापी नदी के तट पर बसा हुआ है। क्लियर हुआ? कई बार एग्जाम में रिपीटेडली पूछा गया है, गांधीनगर, अहमदाबाद, भड़ौच, जबलपुर और सूरत, इनको रिपीटेडली एग्जाम में पूछा गया है। तो सूरत जो है तापी नदी के तट पर बसा हुआ है, बैतूल पठार से निकलती है तापी नदी और खंबात की खाड़ी में अपना जल गिराती है। तापी नदी, तापी नदी पर दो जल विद्युत परियोजनाएं बड़ी ही फेमस जल विद्युत विद्युत परियोजनाएं हैं, उकाई और काकरापार। काकरापार, उकाई और काकरापार दो जल विद्युत परियोजनाएं हैं जो तापी नदी पर स्थित हैं। क्लियर हुआ यहां तक? ये थी खंभात की खाड़ी में जल गिराने वाली नदियों के बारे में। ये अभी तक हमने जितनी जानकारी ली वो सारी जानकारियां खंभात की खाड़ी में जल गिराने वाली नदियों के बारे में थी। अब पश्चिमी घाट से निकलकर बड़ी ही तीव्र गति के साथ, तेज धारा के साथ बहती हुई और जलप्रपातों का निर्माण करती हुई नदियां, यहां यहां से नदियां निकली और पश्चिमी घाट जो कगार नुमा खड़ा है उसके सहारे जब नीचे की ओर गिरती हैं तो ये जलप्रपातों का निर्माण करती हैं, जलप्रपातों का निर्माण करती हैं। और उन नदियों की लंबाई कम है, छोटी है, बट इनका ढाल तीव्र होने की वजह से ये नदियां काफी तीव्रगामी हैं। अब देखें यहां तक आके महाराष्ट्र खत्म होता है, महाराष्ट्र खत्म हुआ। ये गोवा, गोवा में दो नदियां हैं, कौन कौन सी? मांडवी और जुआरी। मांडवी और जुआरी, मांडवी और जुआरी नदियां ये पश्चिमी घाट पर्वत से निकलकर अरब सागर में गिरती हैं, जो गोवा में प्रवाहित होती हैं। गोवा की राजधानी, गोवा की राजधानी पणजी मांडवी नदी के तट पर है। गोवा की राजधानी पणजी जो है वो मांडवी नदी के तट पर है। पणजी, पणजी जो है वो मांडवी नदी के तट पर है। गोवा की राजधानी पणजी ये किस नदी के तट पर है? मांडवी नदी के तट पर है। और जुआरी नदी, मांडवी नदी और जुआरी नदी दोनों गंगा नदी, दोनों जो है गोवा में प्रवाहित होती हैं। आगे की ओर बढ़ें तो गोवा के बाद आता है कर्नाटका। कर्नाटका, कर्नाटका में दो छोटी नदियां, शरावती और गंगावेली। शरावती और गंगावेली, ये दो नदियां हैं, शरावती, सारावती और गंगावेली, ये दोनों नदियां कर्नाटक राज्य में प्रवाहित होती हैं। छोटी छोटी नदियों की बात करें तो सौराष्ट्र में दो नदियां, भादर और सतरंजी गुजरात में प्रवाहित होती हैं। दो नदियां मांडवी और जुआरी, मांडवी और जुआरी गोवा में, सारावती और गंगावेली कर्नाटका में, और नीचे की ओर अगर आते हैं तो केरला में, केरला में दो नदियां प्रवाहित होती हैं, पेरियार और भरतपूझा, पेरियार और भरतपूझा, पेरियार और भरतपूझा। केरल की सबसे लंबी नदी है भरतपूझा। भरतपूझा जो है केरल की सबसे लंबी नदी है, कई बार एग्जाम में पूछा गया है। तो पेरियार और भरतपूझा ये दोनों नदियां केरल में प्रवाहित होती हैं। सारावती और गंगावेली कर्नाटका में, मांडवी और जुआरी गोवा में। पणजी जो है मांडवी नदी के तट पर है। यहां पर हमने देखा सूरत ताप्ती नदी के तट पर है। सूरत में उकाई काकरापार जल विद्युत परियोजनाएं हैं। और सारावती नदी पर, सारावती नदी पर कर्नाटका में एक जलप्रपात बना हुआ है। जलप्रपात और जल विद्युत परियोजनाओं का एक अलग से वीडियो बनाएंगे, लेकिन इसमें सारावती नदी का जिक्र हुआ है तो हम देख लेते हैं। एक जलप्रपात है जिसे बोलते हैं जोग जलप्रपात। जोग जलप्रपात, जोग जलप्रपात कह दीजिए या गरसोपा या महात्मा गांधी, महात्मा गांधी जलप्रपात। बड़ा ही फेमस जलप्रपात है जोग जलप्रपात। जोग जलप्रपात भारत का सबसे ऊंचाई पर स्थित, भारत का ऊंचाई, सबसे ऊंचाई पर स्थित जोग जलप्रपात, भारत का सबसे ऊंचाई पर स्थित जो, जोग जलप्रपात है। सबसे ऊंचाई पर स्थित जलप्रपात कौन सा है? जोग जलप्रपात। अब देखें जलप्रपात जो है ऊंचाई पर स्थित, अगर कोई जलप्रपात है झरना, ये जैसे आप भेड़ाघाट की चट्टान वाला ले, ले लीजिए, जैसे मैंने यहां पे चित्र बनाया हुआ था इधर धुआंधार जलप्रपात के लिए। अगर हम यहां पे देखें तो कोई भी जलप्रपात है तो ये चट्टानों को काट कर यहां से ये चट्टाने हैं तो जल यहां से भर बह रहा है, ये चट्टानों को काट कर यहां से गिरता है, तो ये जो ऊंचाई होती है वो जलप्रपात की ऊंचाई होती है, जलप्रपात की ऊंचाई होती है। तो ये जल जो है जोग जलप्रपात का, जोग जलप्रपात क्या है कि बहुत काफी ज्यादा जोग जलप्रपात का ये वाला एरिया जो है भारत में सबसे ऊंचा है। जो ऊंचाई वाला एरिया है ये, ये जोग जलप्रपात का सबसे ऊंचा है। यही कुंचिकल जलप्रपात है, वो भी कर्नाटका में ही है। कुंचिकल जलप्रपात ये भारत का सबसे लंबा जलप्रपात है। ये जलप्रपात कैसे बहता है? ये सोपान टाइप का है, सीढ़ी नुमा है कुंचिकल जलप्रपात, और यहां से ये बहना शुरू होता है, इस तरीके से बहता है।
तो ये सबसे लंबा जलप्रपात है, सबसे लंबा जलप्रपात, और ऊंचाई भी है इसकी, बट जो ऊंचा है वो ये काउंट होता है कि जोग जलप्रपात विश्व का सब-, भारत का सबसे ऊंचा जलप्रपात है और कुंचिकल जलप्रपात विश्व का, सॉरी इंडिया का जो है सबसे लंबा जलप्रपात है। क्लियर हुआ? तो ये है कुंचिकल जलप्रपात, बड़ा ही फेमस है, हम जलप्रपातों का एक वीडियो बनाएंगे, कुंचिकल जलप्रपात। क्लियर हुआ? ये था जोग जलप्रपात। जोग जलप्रपात जो है बड़ा ही फेमस जलप्रपात है। किस नदी पर है? सारावती नदी पर। ये भी लिखेंगे, कुंचिकल जल, जोग जलप्रपात किस नदी पर है? तो ये सारावती नदी पर, सारावती नदी पर। नदी पर कहां पे है? कर्नाटका में, कर्नाटका में है जो है जोग जलप्रपात। इसे ही बोलते हैं गरसोपा या महात्मा गांधी जलप्रपात। क्लियर हुआ? इस तरीके से हमारा वीडियो खत्म होता है। पश्चिमी घाट और पूर्वी घाट से गिरने वाली नदियां, यानी कि अरब सागर में जल गिराने वाली नदियां और बंगाल की खाड़ी में जल गिराने वाली नदियां, इन नदियों के बारे में इनका क्रम बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण है, क्रम याद रखेंगे। और कौन कौन सी नदियां हैं जो पश्चिमी घाट से निकलकर बंगाल की खाड़ी में अपना जल गिराती हैं और कुछ नदियां जो पश्चिमी घाट से निकलकर अरब सागर में अपना जल गिराती हैं, इन नदियों के बारे में आशा करता हूं वीडियो में आपको काफी कुछ जानने को मिला होगा। इसी तरीके से बने रहिए हमारे साथ, चैनल को ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए जल प्रक्रम के साथ और नई नदी तंत्र के साथ। गंगा नदी तंत्र, ब्रह्मपुत्र नदी तंत्र काफी बचे हुए हैं, तो उनको हम बारी-बारी से डिस्कस करेंगे। तब तक के लिए नमस्कार।